हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं सब आप? आशा करते हैं आप सब अच्छे होंगे। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। आज इस ट्यूटोरियल के माध्यम से हम जानेंगे कि Lypoma क्या होता है, यानी कि शरीर पर चर्बी की जो गांठें बन जाती हैं वो क्यों बनती हैं, उसका क्या कारण है और उनको कैसे सही किया जा सकता है। तो आइए इस ट्यूटोरियल के माध्यम से हम जानेंगे कि ये गांठें शरीर पर क्यों बनती हैं और Lypoma के कारण, लक्षण और इनका इलाज भी हम लोग जानेंगे। वज़न बढ़ने या मोटापा होने या हाई ब्लड प्रेशर या कोई मरीज शुगर से पीड़ित है या उम्र बढ़ने, ग्लूकोज इंटॉलरेंस या लिवर के रोग होने पर आपके शरीर में काफ़ी बीमारियाँ पैदा होती हैं। Lypoma भी उन्हीं में से एक है। ज़्यादातर मामलों में यह 40 से 60 वर्ष के लोगों में पाया जाता है, लेकिन यह किसी भी उम्र के व्यक्ति में हो सकता है। तो आइए जानते हैं क्या होता है Lypoma. Lypoma त्वचा के अंदर बनने वाला एक सौम्य गांठ है। यह एक जगह एक्स्ट्रा fat जमा होने के कारण होता है। Lypoma शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकता है। यह अधिकतर मामलों में गर्दन, छाती, पीठ, कंधा, कूल्हा, जांघ एवं बांह में देखा जाता है। जो विशेषज्ञों का मानना है कि कि Lypoma शरीर के अंदर भी विकसित हो सकता है। Lypoma किसी प्रकार का कैंसर नहीं है। आमतौर पर इसे शरीर को कोई भी परेशानी नहीं होती है। कुछ मामलों में लेकिन यानी कि इलाज की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। लेकिन अगर आप Lypoma से परेशान हैं या इसमें दर्द या दुखन महसूस होती है तो आप अपने डॉक्टर से मिलकर इसका उचित उपचार करा सकते हैं। Lypoma के कारण दर्द व परेशानी होने पर इसे नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। अधिकतर मामलों में एक व्यक्ति को एक से दो Lypoma होते हैं, लेकिन कभी-कभी किसी व्यक्ति को चार से पाँच या इससे अधिक भी Lypoma हो सकते हैं। तो आइए जानते हैं Lypoma का क्या कारण है। विशेषज्ञों का कहना है कि Lypoma के सही कारणों का अभी तक कोई भी पता नहीं चला है, लेकिन अधिकतर मामलों में यह अनुवांशिक होता है, यानी कि अगर उसके फैमिली में कोई Lypoma से पीड़ित है तो उसको भी Lypoma की बीमारी हो सकती है। इसके अलावा Lypoma के कुछ संभावित कारण हैं जिनमें निम्नलिखित शामिल हैं, जैसे घाव होना, मोटापा होना, अधिक वजन बढ़ना, हाई कोलेस्ट्रॉल, ग्लूकोज, इंटॉलरेंस होना, शुगर से पीड़ित होना, उम्र 40 से 60 के बीच में होना, लिवर से संबंधित कोई बीमारी या फिर अधिक शराब का सेवन करना। विशेषज्ञ डॉक्टर का कहना है कि कुछ खास मेडिकल कंडीशन के कारण भी Lypoma होने की संभावना बढ़ जाती है। इसमें निम्नलिखित मेडिकल कंडीशन शामिल हैं, जैसे कॉडेन सिंड्रोम, मेडोलुंग्स रोग, गार्डनर सिंड्रोम, एडिपोसिस डोलोरोसा। अब हम जानेंगे कि Lypoma के क्या लक्षण हैं। Lypoma के कुछ खास लक्षण होते हैं जिनकी मदद से आपको इस बात का अंदाज़ा लगा सकता है कि आपको Lypoma है या नहीं। आमतौर पर Lypoma एक छोटी और मुलायम गांठ के रूप में दिखाई देता है, जिसकी चौड़ाई लगभग एक से दो इंच या इससे ज़्यादा भी हो सकती है। Lypoma के कारण दर्द हो सकता है। Lypoma का विकास, जो Lypoma बढ़ता है बहुत धीरे धीरे बढ़ता है। Lypoma स्किन को हल्का नीचे होती है। जो Lypoma है वो स्किन के थोड़ा नीचे पाया जाता है। Lypoma का रंग पीला या बेरंग भी हो सकता है। Lypoma को उंगली से हिलाया जा सकता है। अगर हम उसको उंगली से हिलाएंगे तो जो गांठ है वो हिलेगी। Lypoma छूने पर मुलायम यानी सॉफ्ट महसूस होता है। कुछ मामलों में Lypoma के कारण कब्ज की भी समस्या हो जाती है। अगर आप अपने शरीर के किसी भी हिस्से में Lypoma या ऊपरी बताए गए लक्षणों को अनुभव करते हैं तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से इस बारे में बात करनी चाहिए। अब हम बात करते हैं कि Lypoma में डॉक्टर से कब मिलना चाहिए। हालांकि Lypoma कोई गंभीर या जानलेवा बीमारी नहीं है, फिर भी कुछ मामलों में आपको बिना देरी डॉक्टर से मिलकर इसका उचित उपचार कराना चाहिए। जैसे कि अगर Lypoma में सूजन या दर्द हो, अगर Lypoma में गर्माहट महसूस हो, अगर Lypoma सख्त एवं स्थिर हो जो उंगली से हिलाने पर ना हिलता हो, अगर Lypoma के आकार में आपको बदलाव महसूस हो, अगर आप अपनी त्वचा में Lypoma में कोई बदलाव महसूस करते हैं तो अगर Lypoma मांसपेशियों या आंतरिक अंगों में विकसित हो गया हो, अगर आप ऊपर बताई गई या इस वीडियो में बताई गई किसी भी बात को खुद में अनुभव करते हैं तो बिना समय बर्बाद किए आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए, क्योंकि विशेषज्ञों का मानना है कि कुछ दुर्लभ मामलों में Lypoma कैंसर का भी रूप धारण कर सकता है, जिसे लाइपोरस्कोमा के नाम से जाना जाता है। अब आइए बात करते हैं Lypoma के इलाज की। आमतौर पर Lypoma के इलाज की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन अगर आपको इससे परेशानी हो तो आप विशेषज्ञ डॉक्टर से संपर्क करके इसका उचित जांच और इलाज करवा सकते हैं। जैसा कि कुछ मामलों में Lypoma कैंसर का रूप ले सकता है, इसलिए डॉक्टर से इलाज से पहले इसका प्रॉपर जांच निरीक्षण करवाना चाहिए। Lypoma का इलाज एक इलेक्ट्रो homeopathic डॉक्टर द्वारा बहुत ही अच्छे से किया जाता है। इसका इलाज कई कारकों पर निर्भर करता है, जिसमें से निम्नलिखित शामिल है, जैसे Lypoma का आकार कितना है, Lypoma के अपने शरीर पर संख्या कितनी है, Lypoma की गंभीरता क्या है, स्किन कैंसर की हिस्ट्री तो कोई नहीं है, स्किन कैंसर का पारिवारिक कोई इतिहास तो नहीं है, Lypoma में दर्द होता है या नहीं। अगर Lypoma में किसी प्रकार का ये सब चीज़ें देखने को मिलती हैं तो आपको अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। Electro homeopathy में इसका बहुत ही सरल और उचित उपचार है, जिसमें किसी भी प्रकार का चीड़ फाड़ की आवश्यकता नहीं पड़ती है। कुछ दवाओं के प्रयोग से ही इसको ठीक किया जा सकता है। अगर आप भी किसी भी प्रकार के Lypoma से पीड़ित हैं तो आप साक्षी Electro homeopathy पर संपर्क कर सकते हैं या इसमें दिए हुए नंबरों पे भी आप कॉल कर सकते हैं या अपने किसी भी निकटतम जो आपके पास में Electro homeopathy का चिकित्सक हो उससे आप संपर्क करिए। मुझे आशा नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आप कुछ ही महीनों में, दो या तीन महीनों में ही Lypoma चाहे एक हो चाहे काफ़ी हो, आप पूर्णतया इससे निजात पा लेंगे और आपका Lypoma बिल्कुल ठीक हो जाएगा।